मैं कहूंगा कि अगर आप काशी जाने वाले हैं, तो कम से कम तीन महीने किसी ध्यान प्रक्रिया में दीक्षा लीजिए, कुछ समय ध्यान कीजिए, थोड़े ज्यादा समवेदन शील और शांत बनिये, अपनी सारी मान्यताएं घर पर छोड़ कर आई. काशी रस्मों से भरी हुई है, यह अनुष्ठानों का केंदर रहा है, भीतरी प्रक्रिया करने से ज्यादा भरोसे मंद, कुछ नहीं होता, वो सबसे अच्छा तरीका है. तो एक प्रक्रिया में दीक्षा मिलने के बाद, आपको उसी पर निर्भर रहना चाहिए. यह चीजें इसलिए बनाई गई, क्योंकि यह जन्ता के लिए हैं. उन्हें खुद के साथ कुछ भी करना नहीं आता, पर वो इतना जानते हैं, कि कुछ करना जरूरी है. तो इसलिए एक ऐसा यंत्र और यंत्र के साथ जुड़ी जटिल रस्मे करना बहुत उप्योगी हैं, क्योंकि इससे कई लोगों की एक साथ मदद होती है. एक अनुष्ठान है, जिसे सब्तरिशी पूजा कहते हैं. जिसे उसी रूप में मौजूद है, जैसे शिब ने सब्तरिशियों को सिखाई थी, वो प्रक्रिया उन्होंने शुरू की और इस तरह से की, कि उर्जा के धेर बनते चले गए. दूसरों को शायद इसका एसास ना हो, मेरे लिए ये एक जीवित सचाई है. और लोगों के आसू बहने लगे, वो नहीं जानते कि ये क्या है. जो इसे कर रहे हैं, वो नहीं जानते कि ये कैसे होता है. पर वो सिखाई गई प्रक्रिया के हिसाब से पूजा करके, इसे एक सचाई बना रहे हैं. देखिए, इस नाव को चलाने वाले विक्ती, इंजन बनाना नहीं जानता. उसे बस उप्योग करना आता है, जो काफी है. तो उन्होंने बस वैसे पूजा करना सीखा, जैसे सब तरिशी करते थे, साथ लोगों ने बैट कर पूजा की, जो की जबरदस्त थी. मैंने किसी भी मंदिर में इतनी उर्जा कभी नहीं देखी, मैंने कई मंदिर देखे हैं. जहाँ भी मुझे उर्जा महसूस होती है, मैं जाता हूँ. मैं वहाँ प्रार्थना करने नहीं जाता, मैं मांगने नहीं जाता. मैंने जीवन में कभी किसी मंदिर में अभिशे क्या पूजा नहीं की है, ठीक है? पर ये एक जबरदस्त विज्ञान है. आपको ध्यान लिंग मंदिर में आकर बैठना चाहिए, ना कोई अनुष्ठान, ना मंतर, ना पूजा, कुछ भी नहीं. वहाँ आमेशा बिलकुल शांती होती है. बस जाकर वहाँ बैठें और देखें, क्योंकि उसे मूल रूप से ध्यान के लिए बनाया गया है, जिने ध्यान के बारे में कुछ नहीं पता, जिने कोई निर्देश नहीं मिला है, बिना किसी निर्देश के लोग ध्यान मय हो जाते हैं. तो ये तकनीके हैं, ना के विश्वास प्रणाली, तकनीके जिनका ध्यान नहीं रखा गया. मेरा आखरी प्रश्ण जब कोई काशी में आता है तो किस चीज का अनुभव उन्हें यहां जरूर करना चाहिए सबसे पहले थोड़ी तैयारी करके आईए मैं कहूंगा कि अगर आप काशी जाने वाले हैं तो कम से कम तीन महीने किसी ध्यान प्रक्रिया में दीक्षा लीजिए कुछ समय ध्यान कीजिए थोड़े ज्यादा समवेदन शील और शांत बनिये अपनी सारी मान्यताएं घर पर छोड़ कर आई धन्यवाद, धन्यवाद सत्कुरू